दो-चार दिन नहीं है? क्यों क्या हुआ? अरे तुम्हें पता नहीं? अरे वो अमबेड़कर जी का कुछ है ना? आधे वक्त तो बहुत भीड़ थी, अमबेड़कर के नाम से जोर जोर से चिला रहे थे पता नहीं क्या है इस अमबेड़कर में? सबको मुफ की सवारी मिल जाती है, आज आते हैं मैं तो नहीं आ लोकर कॉलेज, और हाँ, आप लोग भी मत आईएगा एकदम सही बोला, मैं भी नहीं आऊंगी कॉलेज पर तुम में और मुझ में सिर्फ इतना फरक है, कि कल मैं उसी भीड़ का एक हिस्सा बनने जा रही हूँ कल 6 दिसेंबर है, डॉक्टर बाबा सैब अमबेड़कर जी का महा परिनिर्वान दिन, उन्हें मैं नमन करने जा रही हूँ क्या तुमने देखा नहीं? ऐसे लोग जिनके पास खाने के लिए भी कुछ नहीं, वो अपने बच्चों को लेकर शामिल क्यूं हुए इस भीड़ में? क्यूं माबाब अपने बच्चों का हाथ पकड़ कर लेकर आते हैं इस भीड़ में? क्यूं कॉलेज के युवा खड़े हो जाते हैं उस भीड़ के साथ जो अनपढ़, देहाती और गवार है? इस आधुनिक भारत के निर्माता को नमन करने सिफ महाराष्टर से नहीं, पूरी दुनिया से लोग आते हैं अगर ठीक से देखते, तो तुम्हें ये भीड़ भीड नहीं लगती और तुम्हें अपने आप ही पता चलता कि अमबेट कर जी क्या है? दोस्त, इस देश को भारत माता की जैकेने का मोका अमबेट कर जी ने दिया है। अमबेट कर जी ने दिया। पुछ लोग अभी भी अंजान है इस बात से। लेकिन जो लोग जान चुके हैं, वो लोग आज आते हैं चैते भूमी पर बाबा साहिब को वंदन करने हैं। एक साल की बच्चे से लेकर सो साल की बुड़े तक। बाबा साहिब के नाम का फायदा चुपके से सब लेते हैं। पर जो सीना तान के खड़े रहते हैं, वो सब की आखों में चुपते हैं। पताने कितने स्वांसर नेता खड़े किये गए बाबा साहिब के साम में। सब के सब मिट गए। इतना पैसा फेकने के बाद भी बस।